Friends, good morning. Station and places में आप सभी लोगों का वेलकम करता हूं आपके अपने इस यूट्यूब के चैनल में। आज के इस वीडियो में हम आप लोगों को उस घटना के बारे में बताएंगे जो कल 2 जून 2023 को शाम के करीब सात बजे के करीब में उड़ीसा के बालासोर में घटना हुई। तीन ट्रेनों की टक्कर हुई, जिसमें दो यात्री ट्रेनें थीं और एक मालगाड़ी थी। घटनास्थल से तस्वीरें हम आप लोगों को दिखा रहे हैं। तस्वीरों के माध्यम से बताना चाह रहे हैं कि घटना कितनी भयंकर थी और कितने लोग मारे गए। कम से कम 300 से ज़्यादा लोग मारे गए और हज़ार से ज़्यादा लोग घायल हो गए। और चूँकि स्थिति रात में साफ़ नहीं हुई थी, अंधेरा भी बहुत था और सुबह होते होते जो हताहतों की संख्या है वो तो बढ़ ही गई, घायलों की संख्या भी अलग से बढ़ गई। तब जाके स्थिति सामान्य हुई कि पता चला तीन ट्रेनों की आपस में टक्कर हुई। तो पिछले 20 सालों में ये सबसे बड़ी घटना है, जहां पर आप तस्वीरों के माध्यम से देख सकते हैं कि किस तरह का यहां पर माहौल रहा होगा, कितने लोग मारे गए होंगे। हम दुआ करते हैं कि जितने लोग अभी तक घायल हैं उनको जल्द से जल्द ईश्वर करे ठीक कर दे और अपने घर को जा सकें। बाकी जो अनहोनी थी उसको तो कोई नहीं रोक सकता, जो होना था सो हो गया। और आगे भी दुआ करते हैं कि आने वाले समय में इस प्रकार की कोई घटना ना होए जिससे कि कोई हताहत ना हो और साथ में घायल भी ना हो और लोग अपनों से ना बिछड़ सकें। रेल मंत्री भी मौके पर पहुंच चुके हैं और उड़ीसा के जो सीएम साहब हैं पटनायक जी, वो भी पहुंचे थे। उन्होंने भी मौका मुआयना किया। साथ में जो रेल मंत्री हैं उन्होंने मृतकों के परिजनों को दस दस लाख रुपए मुआवजा की घोषणा भी की। तो बालासोर के बहानगा स्टेशन के करीब में यह घटना हुई। इसके अलावा जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी हैं उन्होंने भी दुख व्यक्त किया। और आज के दिन जो वंदे भारत ट्रेन का उद्घाटन किया जाना था मुंबई गोवा, उसका इनॉग्रेशन भी रद्द कर दिया गया। तो ये हादसा शुक्रवार को हुआ, जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया 2 जून 2023 को। इस घटना की जो जांच है वो साउथ ईस्टर्न रेलवे के जो सीआरएस साहब हैं, commissioner railway safety AM Chaudhary, वो इसकी जांच करेंगे। इसके अलावा इस घटना के होने से कम से कम 50 ट्रेनें रद्द कर दी गई, 40 के जो रूट हैं वो बदल दिए गए। तो शालीमार सॉरी तो जो कोरोमंडल एक्सप्रेस है जो शालीमार से चेन्नई के बीच में चलती है, और वहीं जो दुरंतो एक्सप्रेस है जो बेंगलुरु से हावड़ा के बीच में चलती है, तो इन दोनों में तो टक्कर हुई, साथ में मालगाड़ी भी आई थी जिसकी वजह से ये हादसा और भी भयंकर हो गया। तो हमारी संवेदनाएं हैं जो हताहत हुए हैं उनके परिवार के लोगों के संग, और आप लोग भी दुआ करिएगा कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो घायल हुए हैं वो लोग भी ठीक होकर घर पहुंच जाएं।
तो कल शाम से ही यहाँ पर रेस्क्यू ऑपरेशन यानी कि बचाव अभियान जारी रहा था और यहाँ पर एनडीआरएफ की जो टीमें हैं और ओडीआरएएफ की टीमें हैं, वो लगातार यहाँ पर बचाव अभियान में जुटी रहीं। लोगों को निकालने का प्रयास जारी है। आगे भी मृतकों की संख्या बढ़ सकती है। आप लोगों को कैसा लगा ये वीडियो? वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। ज़्यादा से ज़्यादा दुआओं में याद रखिएगा, अपना ख्याल रखिएगा। अगले वीडियो में मिलेंगे। जय हिंद, जय भारत।